दोस्तों, अगर आपके पेट में खाना नहीं पच रहा है या फिर गैस बन रही है, अफारा आ रहा है, तो ये सब आजकल एक आम समस्या हो गई है, क्योंकि हमारी इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में आजकल बड़ा ही लाइफस्टाइल चेंज हो गया है। रात को देर से खाना खाना, सुबह एक्सरसाइज ना करना, देर से उठना, तो ये समस्या आम हो गई है। आजकल सबके साथ ही ये प्रॉब्लम है। तो खाना रात को देर से खाते हैं तो खाना पेट में पड़े पड़े सड़ जाता है। कई लोग कितना ही कम खा लें उनका फिर भी नहीं पचता, और अगर पच भी जाता है तो लूज़ मोशन लग जाते हैं। तो ज़्यादातर गैस जो है वो बनी रहती है। कई लोगों को समस्या होती है कि शाम को खाना खाने के बाद पेट फूल जाता है, अफरा रहता है। कई लोगों को तो सांस भी नहीं आती, बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस टाइम पे क्या दवाई जाए, खाना डाइजेस्ट हो जाए और गैस भी ना बने। गैस की प्रॉब्लम आजकल जो बड़े हैं, बच्चे हैं, सबको ही होती है। और गैस की समस्या अकेली नहीं होती, गैस के साथ कब्ज़ की प्रॉब्लम भी हो जाती है। गैस के साथ भूख नहीं लगना, जलन होना, उल्टी आना, सर दर्द हो जाना, तो ये सब समस्या इसके साथ ही होती हैं, बहुत परेशानी हो जाती है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेमेडी, काफ़ी पुराने टाइम की है, जो वैद्य जी या फिर हमारी दादी नानी होते थे तो वो सब यही लेने के लिए रेकमेंड करते थे गैस बनने पर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो अजवाइन, अजवाइन जो है वो गर्म होती है, इसकी तासीर गर्म होती है, तो अगर गलत तरीके से ली जाए तो पेट को गर्म भी कर देती है और फ़ायदे की जगह पे नुकसान कर देती है। लेकिन क्या है कि इसका एक तरीका होता है, कितनी मात्रा लेनी है, कब लेनी है, तो उस तरीके से लेंगे तो ये नुकसान की बजाय आपको फ़ायदा करेगी। तो इसका क्या तरीका है, दूसरी चीज़ हमने ली है गुड़। तो गुड़ जो लिया है हमने, ये भी बहुत फ़ायदा करता है, डाइजेशन सिस्टम जो है हमारा उसको बहुत अच्छा करता है। लेकिन उसको भी खाने का एक तरीका होता है, कितना खाना है आपने, किस टाइम, कितनी मात्रा में। ये नहीं कि किसी ने आपको बताया कि गुड़ खाना है और आपने डली उठाई और आप खाना शुरू कर दिया आपने, तो ऐसा नहीं है। तो इसको लेने का भी एक तरीका होता है। जैसे बच्चे हो गए या प्रेग्नेंट लेडीज़ हो गई, किसी को बवासीर की बीमारी है, तो उनके लिए भी बताऊंगी मैं कि किसको किस तरह लेना है कि जो नुकसान ना करे। तो इसका एक तरीका क्या है, सबसे पहले हमने ले ली है अजवाइन, और अजवाइन को आप चाहें तो ऐसे साबुत भी ले सकते हैं और आप चाहें तो इसको दरदरा सा कूट लें, बिल्कुल इसका पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा सा कूट लेना है बस। इसको लेंगे और मैंने ले लिया है ये गुड़। गुड़ इसको हम कद्दूकस कर लेंगे, ये थोड़ा हार्ड होता है तो इसको सॉफ्ट बनाने के लिए हम कद्दूकस कर लेंगे।
तो नाप में देखिए, ये छोटी सी पेड़ी है तो मैंने एक को कद्दूकस कर लिया है। या फिर अगर चम्मच की सहायता से देखें आप तो ये एक और डेढ़ चम्मच के करीब ये गुड़ मैंने कस लिया है। तो अब हम इस अजवाइन को मिक्स करेंगे। ये चौथाई चम्मच अजवाइन ली है मैंने, तो इसको अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। किसी इसमें मिक्स हो जाएगी ये। तो सबको गैस की प्रॉब्लम होती है, सब लोग दवाई लेने के लिए चल देते हैं कि डॉक्टर भी दवाई बांध देते हैं, एक सुबह लेनी है और एक शाम को लेनी है। तो अब तो हम ये दवाई ले रहे हैं सारा दिन, अभी पता नहीं चलता, लेकिन बाद में जो इसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं ना, उस टाइम हम कुछ नहीं कर पाता है। तो ये देखिए अब हमने इसका ये ये बन गया है, बॉल बना ली है। तो इसको ऐसे नहीं लेना है हमने, क्या करेंगे हम इसकी चार गोलियां बना लेंगे छोटी-छोटी, ठीक है। ये हम चार गोलियां बना लेते हैं। गोलियां बनाने के बाद इसको खाने का तरीका क्या है, अगर आपको बहुत ज़्यादा गैस बनती है, खाना नहीं पचता, अफारा आता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो आप क्या करेंगे, एक गोली खाने से पहले ले लेंगे गर्म पानी के साथ। अगर आपके पेट में या फिर कभी-कभी गैस बनती है, पेट में दर्द है बहुत ज़्यादा, तो भी आप एक गोली ले लेंगे इसको गर्म पानी के साथ। अगर नहीं बनती है, कम बनती है <clears throat> या खाना पचाने के लिए आपने लेना है, तो आप इसको रेगुलर पानी के साथ भी ले सकते हैं। और वैसे आप इसको सिर्फ मुंह में डाल लीजिए और चूस लीजिए तो वो भी ठीक है, उस तरीके से भी ले सकते हैं। ये रेमेडी जो है वो आपको बहुत फ़ायदा करेगी, हंड्रेड परसेंट फ़ायदा करेगी, क्योंकि ये एक रामबाण नुस्खा है, बहुत पुराना नुस्खा है। अगर अच्छा, जो बच्चे हैं या बूढ़े हैं जो ये नहीं खा सकते अजवाइन, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, उनको अगर गैस की समस्या रहती है तो वो क्या करेंगे, वो थोड़ा सा गुड़ ले लेंगे और उसको वैसे ही मुंह में रख के चूस लेंगे, तो उससे भी उनको जो है बहुत फ़ायदा होगा, गैस नहीं बनेगी, बहुत कम हो जाएगी। तो वो इस तरीके से इसका सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस तरीके से लेंगे तो गुड़ और अजवाइन जो है वो आपको गर्म भी नहीं करेंगे, आपको एलर्जी भी नहीं करेंगे, और अगर डेली ले लेंगे तो आपको कभी गैस बनेगी नहीं। ज़रूर अपना कर देखें, आपको बहुत फ़ायदा करेगी। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों में। अगर आपने मेरे चैनल को shweta's classic cuisines को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं एक अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।